हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो दरोगा की एक सौ तीन वैकेंसी की पूरी विवरणी आ गई है और लगभग कब तक आ सकती है इसकी भी तैयारी है जो कि शुरू हो गई है। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना ना भूले। तो जैसा कि बताया कि मेरे पास जैसे ही अपडेट आता है मैं आप लोगों को बता देता हूँ, चाहे वो साढ़े दस बज रहे हों रात के, चाहे ग्यारह हो, मैं किसी भी काम को जो कि कल पर करने की कोशिश नहीं करता। अगर मेरे पास कोई अपडेट आ जाता तो मैं आप लोगों को शेयर कर देता हूँ, क्योंकि मेरे काम की नहीं है तो आप लोगों को कम से कम काम आ जाए। तो क्या है, the board is currently carrying out recruitment process for male and female sub inspector and equivalent post in UP police are as follow. Uttar Pradesh के लिए ये है। तो sub inspector civil police male के लिए है जो कि चौवालीस सौ अंठानवे, फीमेल के लिए ग्यारह सौ पच्चीस पद हैं, छप्पन सौ तेईस पोस्ट हैं। Platoon commander sub inspector armed police male के चार सौ चौरासी पोस्ट हैं। Fire service second officer male के तेईस, टोटल है जो कि इकसठ सौ तीस पद है जो कि पोस्ट हैं। और आप देख रहे हैं the bids are being invited for the complete selection process post sub inspector and equivalent post in UP police. The various stages in the current recruitment process of sub inspector broadly receiving of application form in online mode for online written exam. तो क्या क्लियर हो गया कि ऑनलाइन रिटन एग्जाम होगा, एकदम क्लियर हो गया। फिर दूसरा है जनरेशन एंड अब online uploading of admit cards. Question bank कितना बनाना है, दस हज़ार है। ऑनलाइन सीबीटी लेना है, centre invitation resolution of objection ये सब रहेगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिजिकली एफिशिएंसी टेस्ट और general of final select. The scale of operation may be assessed by the fact that during the last recruitment process of sub inspector more than 6.31 lakhs were received now. इस बार कितने चांसेज है, दस लाख आवेदन के लिए लगभग ये तैयारी की जा रही है, टेंडर निकाला जा रहा है। The board intends to seek assistance of agency have proven competition and rich experience in carrying out similar activities, has excellent infrastructure facilities for carrying out different tasks relating to various requirement process. The, the board invites bids as per detail given for. तो ये लास्ट डेट रिसीव ऑफर का कब तक है, तो सत्रह आठ तक है। और date of opening technical bids और टेंडर होगा वो बीस आठ को होगा। कॉस्ट ऑफ टेंडर कॉस्ट दस हज़ार जी एस टी रहेगा नॉर्मल रिफंडमेंट। और अर्नेस्ट डिपॉजिट है इस करना है। और इसकी जो मान्यता होगी ये छः महीने। मतलब क्या है कि यूपी पुलिस में अब जो है बहुत सालों से जिस तरह से आप B S S C C G L three का सुन रहे हैं, उसी तरह उत्तर प्रदेश में दो सालों से आ रही, तीन सालों से आ रही है यूपी। लेकिन अब जो है सीटों की भी क्लियरेंस हो गया कि कितनी कितनी सीटें आएगी, टोटल एक सौ इकसठ सौ और सभी एक साथ आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि बिहार में भी आपने देखा कि जिस तरह से और कार सहायक कारा अधीक्षक जो रहते हैं और भी अन्य जो पोस्ट है वो एक साथ, उसी तरह इकसठ सौ तीस पदों के लिए। और ये आपको विज्ञापन है जो कि हर हाल में अगस्त में अधिसूचना जारी हो जाएगा और सितंबर में आपको ऑनलाइन फॉर्म आवेदन शुरू हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं। और उसके बाद इसकी योग्यता के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि क्या है। तो इसमें है कि आपको मान्यता प्राप्त से है जो कि आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए, चाहे आप उत्तर प्रदेश के हों, बिहार के हों या बाहर जनरल की सीटों पर, अगर उत्तर प्रदेश से बाहर है सभी सीटों पर फाइट कर सकते हैं। जनरल की इक्कीस वर्ष है जो कि ऊपरी आयु है और है जो कि न्यूनतम आयु कितनी है, इक्कीस वर्ष, अधिकतम आयु अट्ठाईस वर्ष है और एस सी एस टी को पाँच वर्ष की छूट है। और इसमें जो हाइट है कितनी है, सामान्य पिछड़ा वर्ग अनुसूचित पुरुष अभ्यर्थियों के लिए आपको है जो कि एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर की पूरे डाटा मैं दिखा देता हूँ कितनी है। हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर मेल जनरल की, ओबीसी की, एससी की, और चेस्ट है जो उनासी है, मेल की एक सौ साठ, फीमेल की है जनरल ओबीसी एससी की एक सौ बावन, फीमेल की एसटी की एक सौ सैंतालीस, फीमेल वेट चालीस किलो। तो ये आपने देखा। और पाँच सेंटीमीटर फुला फैलाव है जो कि होना चाहिए। और जो है ये बयालीस सौ ग्रेड पे की होगी ये लेवल सिक्स की, तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ। राष्ट्रीयता जो कि इंडियन होना चाहिए। आयु सीमा तो बताया ही इक्कीस से अट्ठाईस वर्ष। न्यूनतम शैक्षिक है जो कि आपको है जो कि ग्रेजुएशन होना चाहिए। और अग्नि सेवन के लिए प्लेटून के लिए थोड़ा सा अलग है इसमें, एक विज्ञान में जो कि स्नातक रहना चाहिए सूची जो दिया हुआ है उसमें, और प्लेटून के लिए है जो कि डिग्री अलग होना चाहिए जो इसमें दिया हुआ है। ये तो हो गई आपको बता दिया, योग्यता भी बता दिया, आयु सीमा भी बता दिया, हाइट जो फिजिकल की जो मेन है हाइट वो भी बता दिया। और क्या है, शारीरिक दक्षता परीक्षण केवल डीबी पीएसटी में योग्य उम्मीदवारों के लिए है। एक दौड़ होगी, पुरुष 28 मिनट में चार दशमलव आठ किलोमीटर और महिला 16 मिनट में दो दशमलव चार किलोमीटर ये रहेगा। अब सिलेबस जो है यही रहेगा आपको। ऑनलाइन परीक्षा होगी, चालीस क्वेश्चन है जो कि जनरल हिंदी रहेंगे, लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन के चौबीस और जनरल नॉलेज के दोनों मिला के जो कि चालीस रहेंगे, ये सौ नंबर के रहेंगे। न्यूमेरिकल एंड मेंटल एबिलिटी चालीस अंक के रहेंगे सौ, और मेंटल एप्टीट्यूड टेस्ट इंटेलिजेंस चालीस प्रश्न रहेंगे सौ अंक के, मतलब एक सौ साठ प्रश्न चार सौ अंकों के रहेंगे। और आपको दो घंटे की है जो कि परीक्षा होगी और ढाई अंकों के रहेंगे, चार भागों में पूछा जाएगा, बताया ही। उसके बाद आते हैं, देखते हैं लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद शारीरिक मानसिक परीक्षा, फिर प्री मेडिकल टेस्ट होगी। तीन चरण है जो कि इसमें होंगे। और ये तो बताया ही। तो मुख्य रूप से यही रहा आपको। और इसमें जो सिलेबस के अनुसार अगर बात करें तो आपको सबसे ज़्यादा इसमें अंतर जो है आपको जनरल जो अगर आप बिहार के हैं या छत्तीसगढ़ के हैं या झारखंड या मध्य प्रदेश के हैं तो आपको लॉ इसमें जो कि या कॉन्स्टिट्यूशन का आपको रहेगा। मान कर चलिए ये इस तरह का रहेगा कि आपको नागरिक शास्त्र रहेगा, इसमें स्पेशल चौबीस क्वेश्चन रहेंगे इसमें, तो ये आपको रहेगा, थोड़ा विशेष ध्यान देना पड़ेगा। और एक ये अच्छी वैकेंसी है और उतर इतनी बड़ी वैकेंसी इकसठ सौ तीस पदों की, तो इसको आप फॉर्म भर सकते हैं और जल्द ही जो कि आपके विज्ञापन है जो कि सितंबर में है जो कि ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो जाएगा और अगस्त में है जो कि अधिसूचना जारी हो जाएगी। तो इसी अपडेट के साथ धन्यवाद।